हेलो गाइस, मेरा नाम है रवि, Study Glows में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आपने कुछ दिन पहले देखा होगा कि फेसबुक के जो फाउंडर थे उन्हें काफ़ी ज़्यादा डांट पड़ी थी जो अमेरिकन सेनेट है उनके द्वारा। यहाँ तक कि उन्हें मजबूर किया गया कि वो उठ के माफ़ी मांगे लोगों से जो उन्होंने गलती की है। अब वही डांट पड़ रही है TikTok पे, और फेसबुक पे तो सिर्फ डांट पड़ी थी, यहाँ पे TikTok पूरी तरीके से हम मान लीजिए एक बैन होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे क्या हुआ है, विधेयक पारित हो गया है और अब वह जाएगा सेनेट के बीच में और उसके बाद वो जाएगा व्हाइट हाउस और उसके बाद हो जाएगा TikTok बैन। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे भले ही बोला जाए, आप अगर देखेंगे यहाँ पे कि भले बोला जाए कि why US want to ban TikTok, लेकिन मैं आपको पहले ही बता दे, बता दे रहा हूं, मैं भविष्यवाणी करता हूं कि TikTok बैन हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि इस बार अमेरिका पूरे पूरे मूड में है TikTok को बैन करने के लिए। दोस्तों मैं आपको चीज़ बता दूं कि इंडिया बहुत पहले ही इन्हें बैन कर चुका है। क्यों बैन किया है आप ये जानते हैं, क्योंकि उनके हर, उनकी हरकतें बिजनेस तो करती ही करती हैं, उनकी हरकतें ऐसी होती हैं कि लोगों का वो डाटा चुराते हैं। ठीक है, इंडियन डाटा चुराते हैं, उसके हिसाब से अपना प्रोपेगेंडा वहाँ पे चलाते हैं। ठीक है, क्योंकि सारे यूजर इनके ऐप पे होते हैं और इस वजह से ये अपने हिसाब से अपने प्रोडक्ट की मार्केटिंग, प्रोडक्ट को बेचना, ठीक है, कैसे लोगों को इन्फ्लुएंस करना है, ये सारा काम ये करता है चाइना। ठीक है, आपको ये भी पता है दोस्तों, चाइना की जितनी भी कंपनियां हैं वो किसके कंट्रोल में है, वहाँ की जो पार्टी है उनके कंट्रोल में है। कोई वहाँ पे फ्रीडम नहीं है। जो वहाँ की पार्टी चाहती है, जो वहाँ के प्रेसिडेंट चाहते हैं, वही ये कंपनियां करती हैं। तो यहाँ पे दोस्तों उसी को देखते हुए जो यूएस है उन्होंने बहुत बड़ा यहाँ पे एक्शन लिया है और इन्होंने इसको बैन करने का सोचा है। हालांकि कुछ लोग इसके विरोध में भी आए। विरोध में कौन लोग आए, जो अमेरिकन यूजर थे वो थोड़ा बहुत विरोध में आए। यहाँ पे जब वोट भी पड़ा तो वोट में भी काफ़ी लोग इसके अगेंस्ट वोट किए, लेकिन मेजॉरिटी जो थी वो इसी बात पे थी कि हमें इसको बैन करना है। दोस्तों TikTok आप जानते ही हैं, जैसे वो एकदम शॉर्ट वीडियो बनाता है, ठीक है, उसी के बारे में चर्चित है। ये जो दोस्तों ऐप बना था सिर्फ 2016 में बना था, लेकिन इसने इंसानी दिमाग को इतना बढ़िया समझ लिया था, ये इतना एडिक्टिव था कि महज आठ सालों में ये बहुत बड़ी कंपनी बन गई। इसकी आज के टाइम में जो वैल्यूएशन है लगभग साढ़े तीन सौ डॉलर बिलियन डॉलर के आसपास है। तो आप समझ सकते हैं ये इतनी बड़ी ये कंपनी बन चुकी है। एक चीज़ दोस्तों आपने देखा होगा और यहाँ पे कि जो ये ऐप होते हैं ये क्या करते हैं, कभी-कभी स्ट्रेटजी को, हमारे डाटा को यूज करते हुए इसको ऐसा बना देते हैं कि इंसान इसमें लती हो जाता है, एकदम एडिक्टिव हो जाता है। एक समझदार इंसान भी एडिक्टिव हो जाता है। जैसे अभी यहाँ पे TikTok बैन हुआ है तो यूट्यूब को ये मौका मिला तो उसने अपना यूट्यूब शॉर्ट शुरू कर दिया। ठीक है, ये बहुत बड़ा मार्केट है दोस्तों, उन्होंने शुरू कर दिया। अब आप एक चीज़ देखेंगे कि वो पहले हमारा डेटा लेते हैं, जैसे TikTok के साथ भी यही है। ये क्या करेगा, पहले हमारा डेटा लेगा, हमारी पसंद को जानेगा, अच्छा इस बंदे को क्या पसंद है, इसे कैसे वीडियो पसंद है, इसे किस टाइप की वीडियो पसंद है, वो वीडियोज़ को हमारे सामने लाएगा। इससे क्या होता है कि खोलते ही हम एक अलग, अलग दुनिया में चले जाते हैं और देखते देखते हमारे कितने घंटे बर्बाद हो जाते हैं हमें पता नहीं होता है। अब जरा आप कल्पना करिए, देखिए यहाँ पे जो जो अमेरिकन जो सेनेट है, जो गवर्नमेंट है, ये क्या कहना चाहती है, ये फेसबुक से TikTok से क्या कहना चाहती है। आप कल्पना करिए एक बच्चा है वो थोड़ा सा भी नेगेटिव है और अगर उसने ऐसी वीडियोस देखी जो काफ़ी नेगेटिव है तो उसके सामने ऐसी ही वीडियो आएंगे जो एकदम खतरनाक है, तो वो बच्चा इन्फ्लुएंस होता है और उसका इन्फ्लुएंस आप देखेंगे कभी-कभी बाहर दिखता है, कभी-कभी आप देखेंगे फाइटिंग में दिखता है, वो गलत कमी मतलब गलत लोगों के बीच में चला जाता है। ये काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे प्रॉब्लम होती है। अब थोड़ा सा दोस्तों आंकड़ा भी समझेंगे तो आपको समझ में आएगा। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको ये बता दूं, इसके जो फाउंडर है साओ चिउ करके हैं, ठीक है, यही इसके सीईओ हैं, सॉरी, ठीक है, तो ये पूरा इसको हैंडल करते हैं। इन्होंने पोस्ट भी डाला था जब ये बात निकल के आई इसको बैन किया जाएगा, तो इन्होंने खुद अपना पोस्ट डाला TikTok पे। इन्होंने कहा कि हम ये लड़ाई पूरी लड़ेंगे और जो इसके यूजर हैं उनके साथ हम खड़े हैं और आखिरी दम तक ये लड़ाई लड़ेंगे। लेकिन दोस्तों अगर ये यूएस में बैन होता है तो ये पूरी तरीके से खत्म होने वाला है। क्यों खत्म होने वाला है मैं आपको समझाता हूँ। देखिए यूएस की जो टोटल पॉपुलेशन है लगभग 33 करोड़ के आसपास है, उसमें से जो सबसे ज़्यादा व्यूअर हैं, आप देखिए यहाँ पे जो TikTok के यूजर हैं वो कितने हैं, वन लगभग 17 करोड़ के आसपास के व्यूअर हैं, ठीक है, वहाँ पे यूज करते हैं, कुछ लोग यूज करते हैं, कुछ लोग देखते हैं। तो इतना बड़ा ये मार्केट है, मतलब आधा पॉपुलेशन क्या है कि TikTok को यूज करता है। तो अगर यूएस इसको बैन करता है तो ये पूरी तरीके से खत्म होने वाला है। देखिए अब बैन कर भी दे, मैं तो चाहता हूँ बैन कर दे दोस्तों, मैं आपको रियल बताऊं, चाइना के जितने ऐप हैं वो कब, वो कभी भी इंसानों के बारे में सोचते नहीं हैं। उनका एक सिंपल सा फंडा होता है अपना फायदा उठाना, उनका सिंपल सा एक मकसद होता है। आप देखेंगे वो बाहरी कंपनियों को अपने देश में आने नहीं देते हैं, ठीक है, और अपने कंपनियों को चाहते हैं पूरी दुनिया में फैलाएं। तो पूरी दुनिया को यही करना चाहिए, इनको सीधा सीधा बैन कर देना चाहिए। दोस्तों अगर यूएस की बात करें तो ये तो एक्शन ले रहे हैं, लेकिन अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया ने वन नाइट स्टैंड लिया था, मतलब सीधा क्या किया कि स्टैंड एक ही रात के अंदर स्टैंड लिया और खत्म, ठीक है। इनके बैन, इनके ऐप्स को, बहुत सारे ऐप्स को सीधा बैन कर दिया, क्योंकि ये दोस्तों डाटा को यूज करते हैं, ठीक है। दोस्तों मैं एक चीज आपको और बताऊं कि ये डाटा और कहां यूज करते हैं। ये दोस्तों डाटा यूज करते हैं जब इलेक्शंस आते हैं। कभी-कभी आप देखेंगे कि हमारे जो पड़ोसी देश होते हैं या कोई भी देश में पार्टी के ऊपर बहुत कुछ निर्भर करता है। जैसे कुछ पार्टी ऐसी होती है, ठीक है, जो कि बिजनेस को बहुत बढ़ावा देती है, कुछ पार्टी ऐसी होती है जो सर्विस को बहुत बढ़ावा देती है, ठीक है। तो जो दूसरा देश है वो चाहता है कि हमें अगर ये पार्टी देश में आएगी, ठीक है, तो हमें बहुत ज़्यादा फायदा होगा। तो वो क्या करते हैं, वो क्या करते हैं दोस्तों, डाटा लेते हैं, डाटा उनके पास होता है, तो उस पार्टी को वो क्या करते हैं, इन्फ्लुएंस, मतलब लोगों को इन्फ्लुएंस करते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वोट उन पार्टियों को मिले। और ये भी सोशल जो मीडिया है दोस्तों, इसमें बहुत देखा गया है। फेसबुक के ऊपर भी बहुत सारे एलिगेशन लगे हैं और यह वही एलिगेशन दोस्तों यहाँ पे लग रहे हैं कि जो चाइनीज, जो चाइनीज पार्टी है, कम्युनिस्ट पार्टी है, वो चाहती है कि देश में कौन जीते और उसके हिसाब से ये अपना क्या चलते हैं, एजेंडा भी चलाते हैं अपने ऐप पे, क्योंकि सारे लोग वहाँ पे उनके पास हैं।
दोस्तों अगर बात करें तो यहाँ पे जो वोटिंग पड़ी, ठीक है, जो विधेयक के लिए वोटिंग पड़ा, ये पड़ा था लगभग तीन सौ बावन, ठीक है, कि इसको बैन किया जाए, और पैंसठ पड़े थे इसके अगेंस्ट में कि इसे बैन नहीं किया जाए। अब दोस्तों अगर इसकी बैन की बात करें कि कहाँ कहाँ बैन हुआ है, तो आप देखें इंडिया में तो मैंने बताया ही था, यूके में बैन है, ऑस्ट्रेलिया में बैन है, बेल्जियम में बैन है, कनाडा में बैन है, फ्रांस में बैन है, न्यूजीलैंड में बैन है, अफगान में ये बैन है, ठीक है। तो ये हर जगह आप देखेंगे ये बैन है। और इसी वजह से आप देखेंगे दोस्तों भविष्य में आने वाले वक्त में जितने भी, ठीक है, सोशल मीडिया ऐप हैं चाइना के, उन सब के ऊपर खतरा आएगा, क्योंकि ये ऐसा ही कुछ हो चुका है कि जैसे लोगों को विश्वास ही नहीं होता है जो चाइनीज ऐप हैं ये इंसानों के बारे में सोचते हैं, लोगों के अंदर ये फियर आ रहा है, क्योंकि हर देश में इनको धीरे धीरे यहाँ पे बैन किया जा रहा है। दोस्तों आप कभी कभी इसमें एक चीज़ और आई थी वीपीएन के बारे में, ठीक है, कि वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क करके, जिसमें लोग चोरी छिपे क्या करते हैं, ठीक है, उसमें अपना वीडियो डालते हैं, ठीक है, तो ये भी इसमें यहाँ पर होता था। अब मान चलिए ये भी हर जगह लगभग बैन है। दोस्तों एक चीज़ मैं आपको ये भी बताऊं, जैसा मैंने बताया था कि लगभग तीन सौ पैंसठ बिलियन डॉलर इसका वैल्यूएशन है, लेकिन 2019 में दोस्तों इन्होंने बहुत ज़्यादा पैसा कमाया था। अब वो कमाया था 1.3 लाख करोड़। किसने कमाया था? TikTok नहीं, इसकी जो पेरेंट कंपनी थी बाइट डांस, ठीक है, तो उसने कमाया था, और उसका ही सबसे बड़ा रीजन है TikTok को बैन करने का। तुम दोस्तों समझेंगे आखिर शर्त क्या रखा गया है, जो वहाँ के लोग हैं, जो गवर्नमेंट है, उन्होंने क्या शर्त रखा है TikTok के सीईओ के सामने, वो शर्त को भी समझेंगे। लेकिन दोस्तों उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि आप दो तीन साल से तैयारी करते हैं, इसके बावजूद भी आपका एग्जाम क्रैक नहीं होता है। वहीं पे कुछ लोग ऐसे होते हैं जो फर्स्ट अटेम्प्ट में ठीक मतलब एक सात आठ घंटे पढ़ाई करके एग्जाम क्रैक कर लेते हैं। जब रिसर्चर ने रिसर्च किया तो उन्होंने देखा कि जो टॉप परफॉर्मर होते हैं, एथलीट्स होते हैं, वो जब काम करते हैं तो फ्लो की स्टेट में काम करते हैं, जिसकी वजह से उनकी जो एफिशिएंसी होती है वो फाइव टाइम बढ़ जाती है। और दोस्तों उन्होंने ये भी देखा कि इस फ्लो की स्टेट को हम एक आम इंसान के अंदर पैदा कर सकते हैं महज कुछ थेरेपीज़ के द्वारा, कुछ मेडिटेशन के द्वारा, कुछ टेक्निक्स के द्वारा। दोस्तों इन्हीं टेक्निक्स को हम इंडिया में लाए हैं महज दो सौ निन्यानवे में, जब आप फ्लो 25 कोड आप यूज करेंगे। दोस्तों मैं आपको ये भी बता दूं कि इसी फ्लो के कोर्स को जब लोग बाहर खरीदते हैं चालीस से पचास हज़ार का मिलता है, वो भी इंग्लिश में। तो इंडिया में सोचिए हम कितना सस्ता इसे लाए हैं ताकि स्टूडेंट अपनी एफिशिएंसी बढ़ा सके। तो दोस्तों ये बाइट डांस है, ठीक है, ये TikTok की एक पेरेंट कंपनी है। अब एग्जांपल समझिए, जैसे गूगल है, ठीक है, तो गूगल के अंदर आप देखेंगे बहुत सारी कंपनी है, ठीक है, जैसे आप देखेंगे गूगल मैप है, तो गूगल मैप भी क्या है, अपने आप कंपनी है, इसके अपने ऑफिस हैं, इसमें अपने एम्प्लॉइज हैं। तो वैसे ही जो दोस्तों जो बाइट डांस है बहुत बड़ी कंपनी है और इसी की कंपनी है TikTok, इसी के अंदर से निकली है। और दोस्तों ये माना जाता है कि जो मेजर, अ, स्टॉक्स हैं इन्हीं के पास हैं। और सबसे बड़ी चीज़ दोस्तों कि जो एल्गोरिदम डिसाइड होता है कि TikTok पे कौन सा एल्गोरिदम चलेगा, ये बाइट डांस ही डिसाइड करता है। यही सबसे बड़ा खतरा है यूएस के लिए। यूएस का यह कहना है कि ये जो एल्गोरिदम का कंट्रोल इनके पास है कि एल्गोरिदम अपने हिसाब से डिसाइड करेंगे, जिसकी वजह से ये लोगों को एडिक्टिव बनाते हैं, अपने हिसाब से एजेंडा चलाते हैं। ये एल्गोरिदम का कंट्रोल इनके पास नहीं होना चाहिए। अब यूएस ने शर्त क्या रखी है? यूएस का शर्त इतना ही है, उन्होंने कहा कि बाइट डांस को अपने मेजॉरिटी स्टेक्स क्या होंगे, बेचने पड़ेंगे। लगभग मान चलिए सब स्टेक्स बेचने पड़ेंगे, तब जाके TikTok कहीं ना कहीं यूएस में टिक पाएगा, अदरवाइज उसे बैन कर दिया जाएगा। ये सिंपल सा ऑप्शन है, इनके सामने रखा गया है, रखा गया है जो TikTok के फाउंडर हैं, इनके सामने सिंपल सा यही रखा गया है कि इनको या क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे स्टेक्स बेचने पड़ेंगे। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे दोस्तों मैं एक चीज़ आपको और बता दूं, मैं बार-बार सेनेट की बात कर रहा था, तो जैसे दोस्तों यहाँ पे अपर चैम्बर लोअर चैम्बर भी होता है अमेरिका में सेनेट का, ठीक है, तो ये मेजर फैसले लेते हैं। पहले ये जैसे हमारे यहाँ पे आप देखेंगे पार्लियामेंट होता है, यहाँ से विधेयक पारित होता है, तो विधेयक पारित होने के बाद ये इनके पास जाता है। अभी कुछ दिन पहले दोस्तों आपने देखा होगा कि जो बहुत बड़े-बड़े सीईओ थे, जो सोशल मीडिया के सीईओ थे, उनको बुलाया गया था, उनसे बातें की गई थी। यहाँ तक कि जो मार्क जगर, मार्क जकरबर्ग जो थे, उन्होंने खड़े होकर माफ़ी मांगी थी इन्हीं के कहने पे, ठीक है। तो ये मेजर फैसले दोस्तों यही लेते हैं और यहाँ से जो ये फैसला पास होगा फिर ये जाएगा व्हाइट हाउस में, और व्हाइट हाउस अगर डिसीजन लेगा कि TikTok को बैन करना है तो इसका मतलब TikTok पूरी तरीके से बैन हो जाएगा। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद TikTok वहीं चाइना में चलेगा, ठीक है, और वो चाइना के अंदर ही रह जाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों ये छोटा सा लेक्चर था, अगर ये आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.